नमस्कार। madhya pradesh के सम्मानित मेरे अतिथि शिक्षक भाई बहनों, नमस्कार। आप सबसे पुनः आज ऑडियो के माध्यम से चर्चा करने का मन हुआ और आपसे बात कर रहा हूं। अभी 21 तारीख को ग्वालियर में एक बड़ा आंदोलन का ऐलान किया है। उस आंदोलन के लिए लोग जी जान से मेहनत कर रहे हैं, जी जान से लगे हुए हैं। लेकिन कौन? वो लोग जिन्हें नौकरी की सख्त जरूरत है, <clears throat> वो लोग जिनके घर चूल्हे नहीं जल पा रहे हैं, वो रात दिन लिख रहे हैं लेकिन उनको सुनने वाला कोई नहीं है। उनके लिए एक व्यक्ति जो समाज सेवक है, एक व्यक्ति जिनको अतिथि शिक्षकों से कोई मतलब नहीं, उन्होंने अतिथि शिक्षकों की पीड़ा समझी, अतिथि शिक्षकों का दर्द समझा। आज मैं उन लोगों से कुछ समय के लिए चर्चा करना चाहता हूं जो लोग यूं कहते हैं कि शंभूचरण दुबे जी अतिथि शिक्षकों के माध्यम से राजनीति करना चाहते हैं। वो लोग कान खोलकर सुने। आपको एक बात और पहले बता देना चाहता हूं कि मैं कोई स्वार्थी व्यक्ति नहीं हूं, ना शंभूचरण दुबे जी से मेरा कोई स्वार्थ है, ना मैं उनसे किसी स्वार्थ से जुड़ा हूं, ना मैंने उनसे कुछ ले रखा है कि मैं उनका गुणगान करूं। लेकिन आज सुबह सुबह जब मैं योग करने के बाद थोड़ा चिंतन किया तो आप लोगों से दिल की बात करने की बात कर रही हूं। शंभूचरण दुबे जी पिछले दो वर्षों से अतिथि शिक्षकों के लिए काम कर रहे हैं, अतिथि शिक्षकों के लिए लड़ रहे हैं। आप ये बताओ कि अतिथि शिक्षकों ने शंभूचरण दुबे जी को दिया क्या है? आज तक शंभूचरण दुबे जी को अतिथि शिक्षकों ने क्या दिया, इस बात पर बात करो। कुछ नहीं दिया, बुराइयां दी, गालियां दी और बुरा भला कहा ऐसे व्यक्ति को। खैर, लोगों ने तो रामचंद्र जी को नहीं छोड़ा, लोगों ने तो भगवान को नहीं छोड़ा, लेकिन क्या भगवान अपने कर्म के प्रति इस धरती पर आए थे तो क्या कर्म करके नहीं गए? पूरी लीलाएं और पूरा कर्म करके गए। शंभू भैया को इन चीजों से फर्क नहीं पड़ता। हाँ, मैं भी हूं ना, जहां मुझे लगा वहां मैं भी सपोर्ट में नहीं गया, लेकिन किन में? सिर्फ बातों में। लेकिन आज तक एक व्यक्ति खड़ा होकर बता दे कि जगदीश शास्त्री ने कभी किसी अतिथि हित में होने वाले कार्य का विरोध किया हो, कभी नहीं किया। चाहे राजू मीणा ने कार्यक्रम किया हो, चाहे सुनील परिहार ने सौ दिन का कार्यक्रम किया हो, मैं पूरे टाइम भोपाल में रहा, चाहे राजू मीणा के आंदोलन किया हो, चाहे नीतू रजावत जी ने आंदोलन किया हो, चाहे शंभू भैया ने आंदोलन किया हो, जगदीश शास्त्री हमेशा उस आंदोलन में गया जहां अतिथि की बात होती हो।
मेरी टीम वहाँ पर गई है, मेरे भाई बी एम खान वहाँ पर गए जो अतिथि की बात होती हो। लेकिन अतिथि शिक्षकों से कहना चाहता हूँ, आम अतिथि शिक्षकों से कहना चाहता हूँ कि आपने जीवन में शंभू भैया को दिया क्या है? आपको शंभू भैया ने बहुत कुछ दिया, बड़े बड़े आंदोलन करके आपको पहचान दिलवाई, आपकी मीडियाओं में चर्चा नहीं होती थी, वो चर्चा होने लग गई। शंभू भैया ने लाखों रुपए आपके लिए खर्च करे, जहाँ उनको पता चल जाता है कि इस परिवार को दिक्कत है, उस परिवार की चाहे कितनी मदद करी हो, लेकिन उस व्यक्ति की आर्थिक रूप से मदद भी की। तथ्य के आधार पर बोल रहा हूं कि मदद की है। फिर क्या दिक्कत है आपको? मैं आम अतिथि से बात कर रहा हूं, नेतृत्वकर्ताओं से बात नहीं कर रहा हूं। नेतृत्वकर्ताओं में और इनकी बात बाद में करूंगा। दिक्कत आम अतिथि शिक्षकों में है, भ्रांतियां फैल जाती है आप लोगों में। आप ये बताओ, आपका कौन सा नेतृत्व अतिथि शिक्षकों का है जिसने पिछले छह महीने में आंदोलन की बात करी हो? आज उपचुनाव है, उपचुनाव के समय जो बड़ा दल है वो जितना बड़ा ताकत के साथ, दम के साथ आंदोलन कर लेगा, सरकार को वोट चाहिए, वोट बैंक के लिए भीड़ दिखा देगा, क्या ताकत दिखा देगा, उस व्यक्ति की बात सरकार मानेगी। और आचार संहिता की अगर मैं बात कहूं तो वो सिर्फ आचार संहिता वहां लगी हुई है दोस्तों, जहां पर चुनाव होना है। अगर आपने पूरी मुंडिया और पूरी अभी लगी नहीं है आचार संहिता, तो लगने में टाइम है। अगर उसके पहले हमने आंदोलन किया है, अगर आपने मुंडिया सरकार को दिखा दी, आपने अपनी ताकत दिखा दी, तो सरकार को भी वोट की जरूरत है, क्योंकि सरकार भी जब तक है, जब तक ये उपचुनाव अगर जीत जाती है तब सरकार है, अगर उपचुनाव हार गई तो सरकार भी चली जाएगी, दूसरी सरकार बन जाएगी। इसलिए हर व्यक्ति चुनाव जीतना चाहता है। लेकिन आपसे बात कर रहा हूं कि आपके किसी नेतृत्वकर्ता ने किसी आंदोलन की बात की कि प्रदेश स्तरीय आंदोलन हम कर रहे हैं? सिर्फ राजनीति, मैं आक्षेप नहीं कर रहा हूं किसी पर, मैं बता दूं सभी के बारे में, कोई चाहे आपके कितने संगठन है, मैं सबका नाम ले रहा हूं, चाहे राजू मीणा जी का संयुक्त अतिथि शिक्षक हो, कभी आंदोलन की बात करी कहीं आपको दिखे, चाहे समन्वय समिति सुनील परिहार जी का संगठन हो, सिर्फ मुख्यमंत्री को ज्ञापन के अलावा कोई बड़े आंदोलन की बात उन्होंने भी पिछले एक साल के अंदर सत्याग्रह की बात नहीं की। चाहे अर्जुन परिहार, अर्जुन सिंह जी हो, चाहे और भी जो संगठन हो, उन्होंने किसी ने भी आंदोलन की बात नहीं करी। इसके बीच आपके बीच में फिर पुनः उस व्यक्ति को आना पड़ा। उन्होंने देखा कि संगठन इनका बिखरा हुआ सा दिख रहा है। वो आए, जब वो आ चुके हैं, चुनाव के नजदीक हैं, दबाव बनाने का उचित समय है, फिर आम अतिथि शिक्षकों को इन अध्यक्षों और इन संगठनों की चालों में नहीं फंसना चाहिए। आम अतिथि शिक्षकों को अपने हक के लिए अपने घर से निकलना चाहिए।
घर पे बैठते हैं, व्हाट्सएप पर लिखते हैं। व्हाट्सएप पर कौन पढ़ रहा है? आप सरकार को व्हाट्सएप पर आक्षेप लगाते हैं। अरे आपको लिखना है तो फेसबुक पर लिखिए, आपको लिखना है तो ट्विटर पर लिखिए। व्हाट्सएप पर क्या रखा है? एक दूसरे से बात करते रहते हैं। कई ग्रुपों में देखता हूँ दिन भर लिख लिख के अपना समय बर्बाद कर देते हैं। और आम अतिथि शिक्षकों, आपकी संख्या madhya pradesh में एक लाख है, सत्तर हजार और तीस हजार और वो लोग हैं जिनको पुराने लोग जो हट गए उनको चाहिए। सभी से कह रहा हूं, अगर आपको चाहिए तो इन संगठनों के हेरा फेरी में मत पड़िए आप, क्योंकि उपचुनाव का समय जितना अधिक संख्या में आप ग्वालियर पहुंच गए, मान के चलना आपका हक मिलने की वो है, वरना डूब जाने की कगार पर बैठे हो। अगर आपको चाहिए, आप लोग राजनीति, मुझे तो संगठनों में देख के ऐसे लगता है कि अतिथि संगठन कोई कर्मचारी संगठन न हो कि राजनीति संगठन बन गया हो। इसलिए मैं कह रहा हूं, वो व्यक्ति जिसने आज तक आपसे कुछ नहीं मांगा, आपने ना उसको कुछ दिया है बुराई के अलावा, शंभुचरण दुबे जी, अगर उनको राजनीति करना होता तो इतना पैसा लगाकर वो राजनीति में कूद जाते। आपने कभी किसी नेता के साथ उनका फोटो देखा? आपने किसी कार्यालय में, कांग्रेस या Bjp कार्यालय में उनका फोटो देखा? आपने कभी सतना में राजनीतिक मंचों पर, कमलनाथ के मंच या Shivraj के मंच पर उनको देखा? वो राजनीति अगर उनको करना होगा तो अपने दम पर कर लेंगे, लेकिन पहले अतिथि शिक्षकों को दिलवाना चाहते हैं। वो हमारे बीच में साल भर में आते हैं, दो बार भी आते हैं तो हंगामा कर कर सरकार के ऊपर दबाव इतना बना जाते हैं कि काम हो जाए, लेकिन कहीं कमजोर हो जाते हैं तो सिर्फ आम अतिथि की वजह से कमजोर हो जाते हैं। इस बार मैं जगदीश शास्त्री आपसे कह रहा हूं, जो हमेशा आपके साथ खड़ा रहता हूं, निकलो घरों से, टूट पड़ो। इतनी संख्या होना चाहिए कि ग्वालियर का फूल बाग का मैदान भरा जाए। और शंभुचरण दुबे जी को आप बता दो कि आप संख्या चाहते थे, लो एक बार और आपके साथ पूरी संख्या खड़ी है। आप भी दहाड़ जाओ, सरकार के ऊपर इतना दबाव बनना चाहिए कि आप लोगों को कुछ मिल जाए, आप लोगों का निराकरण हो जाए, आप लोगों के दरवाजे खुल जाए, बारह माह का सेवाकाल, पद स्थायित्व और वेतनमान मिल जाए। लेकिन वो जब मिलेगा जब आप तैयारियां करो। फेसबुक पर माहौल बना दो, ट्विटर पर माहौल बना दो, व्हाट्सएप पर कुछ मत लिखो, व्हाट्सएप तो आप लोगों का है, वही पढ़ेंगे। ऐसा माहौल बनाओ कि आंदोलन का शंखनाद हो जाए। और इक्कीस तारीख के लिए आप बीस तारीख को अपने घरों से निकल जाओ और इक्कीस तारीख को पूरा मैदान भरा जाना चाहिए। ऐसी हालत कर दो, तब कुछ होगा। पांच लोग सुनील जी के पास हाथ खड़े, पांच लोग राजू जी के, पांच लोग जगदीश शास्त्री, पांच लोग निश्चित राजावत जी। अरे भैया कुछ नहीं होना है, कुछ मत करो, बैठ जाओ, पान की गुमटियां खोल लो या कुछ चाट की दुकानें खोल लो तो आपको कुछ मिल जाएगा, घर वालों को खिला पाओगे। वरना एक हो जाओ, निकल पड़ो। जो लोग आपको रोके उनको मुंह पे जवाब दो कि आप दिलवा रहे हो क्या नियमितीकरण, आपके कहने पर हम घर बैठ जाते हैं, आपके कहने पर हम वहां चले जाते हैं, वरना आप लोग टूट जाओ। शंभुचरण दुबे जी किसी के लिए नहीं आ रहे हैं, अतिथि शिक्षकों के लिए आ रहे हैं। और मैं आपसे अब भी कह रहा हूं, मैं, मैंने कभी जीवन में उनका विरोध नहीं किया। हाँ, जिन बातों पर मैं सहमत नहीं हुआ उन मीटिंगों में उनकी मैं भले ही नहीं गया हूं, उनका फेसबुक व्हाट्सएप पे सपोर्ट नहीं किया हो, लेकिन उनका विरोध कभी नहीं किया, ना सुनील परिहार का किया, ना राजू मीणा का किया, किसी का नहीं किया, और उनके हर अतिथि हित के आंदोलनों में खड़ा रहा हूं और आगे भी खड़ा रहूंगा। लेकिन जरूरत नहीं पड़ना चाहिए जब इतना बड़ा मंच आपको दिया जा रहा है। आम अतिथि से कह रहा हूं, निकल पड़ो अपने घर से। पहली बार आपसे इतनी दिल से बात कर रहा हूं। और ये कोरोना कुछ नहीं करेगा, भूख से पहले मर जाएंगे, कोरोना से बाद में मरेंगे। इसलिए भूख से परिवार को आर्थिक आजादी देने के लिए निकल पड़ो और फूलबाग मैदान भर दो, वरना राजनीतिक बातें और इन अध्यक्षों ने जिन्होंने आज तक आपसे सिर्फ बातें की है, लेकिन ऐसे समय में जब सरकार पर दबाव बनना चाहिए, कोई आंदोलन नहीं किया। इन बातों से पेट नहीं भरेगा, इन बातों से कुछ नहीं। और जो अध्यक्ष राजनीति करे, जो इस 21 तारीख के कार्यक्रम को लेकर राजनीति करे, उसको भी पकड़कर वहां पर लेकर आओ जनता के बीच में कि आप अध्यक्ष हो तो अतिथि शिक्षकों की बदौलत हो, आप अतिथि शिक्षकों के नाम के ऊपर ये बात कर रहे हो, नहीं तो आपको कौन अध्यक्ष कहेगा। और अतिथि शिक्षकों के साथ जब पूरा अध्यक्ष, पूरा madhya pradesh का अतिथि ग्वालियर पहुंच रहा है, तो आपको राजनीति करने की जरूरत नहीं। इन लोगों को जवाब दो। बस यही दिल की बात करना चाहता हूं। बाकी आज ठीक फेसबुक पर 1 बजे पुनः मिलेंगे। आप सब लोग निकल पड़ो, ऐलान कर दो और 21 तारीख को पुनः आह्वान करता हूं कि फूलबाग का मैदान भर दो। जय हिंद, जय भारत, जय अतिथि।